एक बार फिर भारत ने दुनिया के सामने अपने शौरे का प्रतीक दिया है दरसल गुरुवार देराग भारत ने परमाडू सच्छम अकनी 5 बैलेस्टिक मिसाइल का सफर परिक्षिन किया मिसाइल के रेंज 5000 किलोमीटर है ये मिसाइल परमाडू हमला करने के अलावा परंपर आगत विस्पोटको को भी लेकर जाने में सक्षम है वहीं इस मिसाइल का परिक्षन ओडिशा साहिल के पास अब्दुलकलाम द्यूप पर किया गया अगनी 5 को बनानी कश्रियर डियाइडियो और भारत डाइनेमिक्स लिम्टेट को जाता है आपको बता दें कि ये 500 किलोमीटर से 3500 किलोमीटर रेंज वाली अगनी 3 मिसाइले हैं इन्हें पाकिस्तान के खिलाब बनाई गई रणीती के तहट तयार किया क्या है वहीं अगनी 4 और अगनी 5 को चीन को ध्यान में रखते हुए बनाये क्या है गौरत अलब है कि अगनी 5 प्रोजेक्ट का मकसद की परमाणूर प्रतिरोधक चमता को बढ़ाना है दूसरी और अगनी 5 के बारे में बात करते हुए रच्छा विशेशक पीके सहगल ने बताया कि अगनी 5 बैलेस्टिक मिसाइल अपने पिछले प्रारूपों की तुलना में काफी हलकी है साथ ही इस मिसाइल में नई तक्नीक अभी इस्तमाल किया गया है अगनी 5 बैलेस्टिक मिसाइल अपनी मारक चंता के कारण चीन के लिए चिन्ता का सबब भी है अभी तक भार्ति मिसाइलों की जत मिन चीन प्रमुख शेहर शामिल नहीं थे अगनी 5 मिसाइल के सफल परिछन के बाद अब इसकी पहुट चीन के प्रमुक शेहरू तक है। इसकी मारग शमता 5,000 किलो मीटर है। चानल के ओखन के घ्ट्रे, लट THIS लुटıs के दिए ध्र काजियत की बात करें तो अगनी फाइब कुछी ही मिनिटों में चीन के ओदोगिक शेहरों को जला कर रा कर सकती है ये मिसाइल परमाडू बम गिराने में भी सक्षम है इसका निशाना अचूक है ये अपने लक्ष को भेदने में बेहत कारगर है इतना ही नहीं ये मिसाइल पंदरा सो किलोग्राम तक के परमाडू हतियार अपने साथ ले जा सकती है साथी दुश्मन के किसी भी शेहर को ये देखते ही देखते नेस्तना बूत कर सकती है फिलाल डियाडियो अपनी मिसाइल के अलग-अलग वेरियंट को और भी जादा ताकतवर बनाने की तयारी में लगा हुआ है ताकि दुश्मन देशों की नापाक हरकतों का माकूल जवाब दिया जा सके फिलाल इस मिसाइल के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट के जरीए जरूर बताएं साथी देशों दुनिया की ताज़ा खाबरे देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बैल आइकन दबाना बिल्कुल न भूले